तुछ नियूस वोल इंडिया देख रहे हैं आप और इस कारिकर्ण का नाम है सत्ता का संग्राम और बहस है चर्चा है सब कुछ है यहां यहां नेता होंगे उनके साथ चर्चा होगी और चर्चा के बाद यह सोचा और समझा जाएगा कि आखिर चुनाओ आते आते वोट बैं की आज मैं बात कर रहा हूं उसी वोट बैंक की बात कर रहा हूं कि जो सबसे सामाने सबसे कॉमन वोट बैंक है वोट बैंक का जिक्र करते ही सबसे पहले आपके जहन में उसी वोट बैंक का नाम आ गया होगा Muslim World Pack किसी का कोई भी factor हो किसी भी party का कोई भी गड़ित हो उसमें M factor जरू दिखता है M Y factor की बात करू M D factor की बात करू कितने भी आप M Y X Y Z कुछ भी कर लीजिए लेकिन M factor पर सब की नज़र रहती है हाला कि BJP ऐसी party है जिसने एक बार यहां तक कह दिया था कि उन्हें मुसल्मानों की जरूरत है उनके नेता ने कहा था लेकिन बाकी जो party हैं वो मुसल्मानों को साधने की हर मुमकिन कोशिश करती है तो अगर मैं मुसल्मान शब्द का एक सेंटेंस में प्रयोग करूँ और साथी साथ ठेकेदार शब्द का भी प्रयोग कर दूँ तो कुछ भी गलत नहीं होगा क्योंकि राज़नी थे और सियासत में ये सब कुछ जाय समझा जाता है लेकिन आज इस पर चर्चा होगी कि आखिर मुसलिम वोट बैंक इस बार किस रहा जा रहा है क्योंकि उत्तर प्रदेश में दरसल असद्दूद्दीन ओवैसी साहब भी आ गए है इसके साथ ही पीस पार्टी भी है तो ये दो पार्टियां जो है इस बार किस तरीके से गड़ित फेल करने वाली है गड़ित फेल किसका करेंगी ये भी आपको बताते हैं गड़ित फेल करेंगी समाजवादी पार्टी का कॉंग्रेस इससे पिछले वाले चुनाओं में क्या हुआ था कि जादा ताकत के साथ नजर नहीं आई लेकिन इस बार प्रेंका गांधी जी के अगवाई में इस बार कॉंग्रेस भी चुनाओं में भरपूर जोश के साथ है और ये कहने में कोई संकोच नहीं होना चाहिए कि प्रेंका गांधी कॉंग्रेस की भीड जुटाओ सबसे बड़ी नेता है और इस बार देर जरूर हुई है लेकिन वो मैदान में है और पार्टी को जोर सूर से आगे बढ़ाने की कवायत में चुटी हुई है इतनी कवायत तेज है कि आखिरकार अखिलेश यादव समाजवादी पार्टी के उन्हें भी कहना पड़ा कि ठीक है वो अपना काम कर रही है हम पर उंगली की उठा रहे है तो प्रेंका गांधी जो है वो अपनी पार्टी को अकेले लेकर चल दी है आगे बढ़ रही है लेकिन उनका गड़ित भी कही ना कही बिगड रहा मुस्लिम गड़ित जो है मुस्लिम फैक्टर जो है वो कही ना कही बिगड सकता है असदुद्दीन वैसी की वज़े से और इसके साथ ही पीव पार्टी के वज़े से इसके साथ ही समाजवादी पार्टी का जो मुस्लिम वोट बैंक का जो गड़ित है इसको ऐसे समझते हैं कि मुस्लिम जो वोट बैंक है इससे पहले चुनावों में सीधा देखा जाता था कि जाधा तर सीधे स्पष्ट रूप से मुसलमान समाजवादी पार्टी का दामन थाम लेते थे लेकिन इस बार उनके पास विकल्ब इतने सारे खुल गए हैं विकल्ब खुल गए हैं तो बटने की पूरी संभावना है आप पस्षेमियुत्तर प्रदेश में जाईएगा तो वहाँ देखेंगे कि समाजवादी पार्टी की और जादा जुकाओ है आप अबर शेतर में जाईएगा तो देखेंगे कि वहाँ पर कॉंग्रेस का भी थोड़ा बहुत दिख रहा है इसके साथ ही आप इटावा, एटा, मैनपूरी इन शेतरों में जाईएगा तो शेपाल सिंग आदव का यहाँ पर प्रभाव है तो ऐसे में मुसलिम प्रसपा की और भी जा सकते हैं फूर्वांचल की बात करें तो इधर पर कॉंग्रेस का दिखता है तो कॉंग्रेस की तرف जा सकते है तो मुसल्मानों के पास इस बार विकल्क खुले हुए है इसी मुस्लिम वोट बैंक पर इस बार कौन ताल ठोक रहा है इस पर चर्चा करेंगे कि आखिर ये मुस्लिम वोट बैंक किस ओर लेचाएगा इसके साथ ही चर्चा शुरू करेंगे चर्चा में जो हमारे साथ महमान जुड़ रहा है उनसे आपका तारूरुफ करा देता हूं बुदेव शर्मा सहाब हैं, कॉंग्रेस से हैं, अनिता अगरवाल जी हैं, प्रवक्ता बीजेपी हैं कीरती निधी पांडे सहाब हैं, प्रवक्ता समाजवादी पार्टी से हैं, शोईब खान हैं, प्रसपास हैं सबी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे इस खास कार करते हैं चलिए तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं अनीता अगरवाल जी से तो अनीता अगरवाल जी ये बताइए कि आपको तो शायद मेरे हिसाब से जहां तक मैं समझता हूँ आपको तो इससे जरा भी परेशानी नह अपको तो वड़क लिए हरे हमको चाहिए नहीं है कि हम सबका चाहिए नही ब्वीकार को जो बेकार किय은 उस उसके लिए कि पहली पास हम वोक हूँ नहीं हुआ है कि हमार इस जित्ता विजार झाट कारते हैं हमार इस हंता आनमाय जित्थी भी उजनाए हैं आप कहां है हुआ लोग्राइ नहीं है जो सब्सक्राइब करते हैं पहुआ है थे लिए रख फिट्राताओ वेकिन वे भी पडाएब थी वे पर देखि्वक्ष है अनिता जी यह बताईएगा ठीक है अनिता जी ठीक है आप लखिमपुर क्यों नहीं पहुंचे वोट से यह मानब भड़ा है आपके कानून मंत्रिया अब लखिमपुर पहुंचे इतना देर सवेर क्यों पहुंचे आप पहले क्यों नहीं पहुंचे आप नहीं पहुंचे किया पंच दिन लग और मुक्हमंत्री के बेटे को ऐसे आपने आगे आगए आगे मुक्हमंत्र वो गर्रहराज मंत्री जी में बेटे थे और पीछे पीछे तो पुलिस थी पाश दिन तो उनको गिरफतार करने में लग गया आपको देखे ऐसा नहीं हमने कहा था जब वो जाज जैसी को अब लीड़ किसी के दबाओं में आके या किसी के उस पर हम लोगने काम नहीं करते हैं तो जो ठेक्ड उस पर यहात रहता है। मुखमant complimenti जी साथ सादाफ का में किसी के दबाओं में काम नहीं करते हैं वहां के लिए क्यों नहीं मुसल्मानों मुसल्मान वोट बैंक की बात हुरी मैं कह रहा था कि आपको तो कोई चिंता नहीं सता रही होगी आपको तो चाहिए ही नहीं आपने अपने अनीता जी अनीता जी लेकिन आपने अनीता जी लेकिन आकड़े किसी से छुपे नहीं होते मतलब आपको मुसलिम वोट क्योग नहीं देते किसे का नहीं देते बहुत कम पर्शेंटेज है बहुत कम पर्सेंटेज है अवित्तर प्रतेश की बात कर रहा हूं सब्सक्राइटर लौयां कि ऊजिते हैं सब्सक्राइट Hero एफिछ कर सफोड़ एंप हीमिच आप लोग मुसल्मान साथ काम नहीं करते हैं. मुसल्मान जो अच्छे हैं, पड़े लिखे हैं, आज मैं देखा हैं, हम भी जहां रहते हैं, मैं डोकेटुमार साथ बहुत ऐसे वकील हैं, कीरती निधी पांडे साथ के बास चलते हैं. इस बार आपको नहीं लगता है कि परिशानी बढ़ती जा रही है, एक तरफ प्रस्पा भी आ गई है, दूसरी तरफ कॉंग्रेस भी आ गई है, असदुदी नोवैसी साहब भी आ गई है, तो जो आपके MY फैक्टर की बात होती थी, वो फैक्टर तो बिल्कुल डिफेक्ट हो जिस खूबसूरती से का रहे थी, कि हम सबका साथ सबके विगास की बात करते हैं, यह बात साक्षी माराज को क्यों ने समझ करते हैं, जो साक्षी माराज इस देश के अंदर मुसल्मानों को उत्तरफ देश के अंदर आतंकवादी करते हैं, यह बात उत्तरफ देश के मुख तक्तवादी उग्रबादी बता रहे हैं यह अपनी सरकार को क्योंने बता पर यह जो मुसल्मानों को खिलाब लगातार साजिस कर रही है और एक नहीं कारोप में लगातार फर्जी गिरत्कारिया करके हिंदू-मुसलिम करने के लिए लगातार प्रयास्वत और जहां तक चुपाल सिंहादोजी लगातार इस बात के लिए प्रयासरत हैं कि उनका समाजवादी पाइटिफ की और निता अधनी अखलेश जयादोजी लगातार इस बात को कोई अगर मुसलमान या दोपात महिलाओं और युवाओं कर आज पूरा उत्तरप्रदेश महनाई से बेरोजगारी से कानून बेवस्ता से परेशान है और इसके तमाम उदार है विहार का चुनाओं देख लिए बंगाल का चुनाओं देख लिए कहीं भी ओवैसी सा कोई फैक्ट पर चुनाओं लडेंगे वो सौ सीटे होंगी जहां पर मुसल्वाद जादा संख्यावे हैं उनकी पार्टी है वो फैसला उनका है वोट तो आपके काट ने जाएंगे जो मुस्मिल वोट बैंक आपका है उससे वोट वो काट के लिए कोई मैंने कहा ना कि मुसल्मान याद और जितने लोग इस महनाई से मुक्ति चाहते हैं पेरुद्गारी से मुक्ति चाहते हैं विकास चाहते हैं लाइन अगरा चाहते हैं उस सक के सब सारे धर्म चोड़के सारा वर्ग तोड़के समाजवादी पार्टी के उस एलाइंस के साब खड़े हैं ठीक है लाइन्स के स कि आपके वोट काटने जा रहे हैं कि हमारा काटने नहीं प्रयास करेंगे प्रयास में अगर सफ़ाल हो गए तो तो वोट काट लेंगे कि आपको किसले विदा किया था furniture किया था और बड़ी इमांदारी से स्विकार कर रहा हूं कि यादनी अखलेश जादो जिनुन विकास के कारे के थे उसको हम जंता प्लक सही माइने में पहुचाने पाइए और भारती जंता पाटी उस चुनों को भी हिंतु मुसल्मान के लड़ने का काम क्या था संसान कभिस्तान दिपाउली और इद होली इसके संसान के नाब को ओड मांग रहे है इस तरीके से बटाउली और होली इद विजली मिलती है इस तरीके से बटावारा क्या कि संसान में पैसा लगा कभिस्तान में लगा पैसा थिक है ठीक है समझे आपकी पूरा जानता है ठीक है एक ठीक है सब पर एक एक करके चलूगा फिर डिबेट को खोलेंगे ठीक है अभी मैं कीरती निदीश जी के पास ही हूँ कीरती निदीश साब ये बताइएगा कि आपको नहीं लगता कि पहले तो लड़ाई बीजेपी से थी बसपा से भी थी लेकिन क कॉंग्रेस जिस तेजी से निकल कर सामने आई है अब प्रेंका गांधी जो लीड कर रही है और लखीमपूर खिरी वाला जो पूरा मैटर है उसको जिस तरीके से उन्होंने पूरा हाईजेक कर लिया आपको उसमें कुछ भी नहीं मिला पूरा लखीमपूर खिरी वाले जबारा किषानों को उपर गारी चढ़ाएगे नहीं वो एक अलग मसला है मैं यह कह रहा हूँ है थीक है विपक्षी पार्टियों का अब प्रेंके निकले उनकी गिरिफ्तारी हुई और पूरे उतर पदेश्की सभी जनकदों ने समाजवादी पार्टी के कारकरताओं की क्रिफ्तारी हुई धर्मा अंडोलन पर द्रस्मां गठी और अजवादी पार्टी के खाले हैं थीक है अब एक मिनट एक सवाल और लेंगे इन आपको दिख राहा है आपको दिख रहा है आप कौन साथ प्यालाओं में जो रख्यास्त्रा निकला ना उसमें आपता चैनल नहीं देख पाया होगा आप देखे उसको जो जन सहला भी वहां उसे ले करके बुजुर्गों तक का उनके पीछे चला है वो ए संके तक्तितर्थी से परिवर्तन होने ज देखिए ठीक है बरावरी से देखता हूँ अब सुरिए किरती निदी साब मैं जो पूछ रहा था उस चीज़ का पर जवाब दीए किरती निदी साब रही है थीक है ठीक है अप्णा प्रक्ष रख रहे हैं और अंगोलों में प्रदा करने का चाल कर रहा है ठीक है अब बुदेव शर्मा जी के पास आते हैं ठीक है बुदेव शर्मा साहब ये बताइएगा कि ठीक है प्रेका गांडी लखीमपुर खरी वाला जो बुरा मैंटर हुआ उससे रिका का सामने आई तो स्वीरे सदी ने देखी खुब चर्चा है प्रेका गांडी ने आप देख रहे हैं कि प्रेक में 1970 के वाल इस तरह से कर्मारा को मुहार्टी जनता पाल्टी का दर्ट के द्वारा थितनी पाल्टी है और जोओं को दर्ट ज़्का गया प्रेवानों का पासिस्क्ता है जिसका आज ये हाल हुआ कि मुट्पर का रिवेजु देले वाला राज़िता को आज इस पदर आज प्याम पे महिलां के साथ अच्या चाहत। बेरोजगारी को लेकर के वित्यार्ति आंदोलन कर रहा हैं। सभी बर्गों को सबी जातियों को साथ लेकर चलने वाली पार्टिय है। तो राजस्तान में भी किसानों पर लाटिया चलाई गयी लाटिया चाटिया लेकर तास्वीर से देजिए। बिद्विदा भी जवाब कुंगा, पहले मेरी बात तो पूरी होनी की जिए, आज हम किसानों के मुद्धे, क्यों के कॉंग्रेस पार्टी किसी भी राझ्यम है, चाहे ये देश के चुनाव हो हो, हम केवल जो मुद्धे होते हैं उन्हों के चुनाव लड़ते हैं, आज बेरोजगारी अपने चरविष्टर को चूरही है, यह भारतिय जंता पार्टी को नहीं ठिक रही है, आज उत्रपतेस में, जिस तरह से कानून का राज ये तरह से कहें कि कुलिस वाले होटलों में जाकर कि किसी को भी मार रहे हैं, महिलाओं के साथ अत्याचार हो रहे है पित्यार्ती बेरोजगार भूम रहे हैं, तो आज देश की पूरी जंसक्या जानती है, वो प्रवंद भी मिस्टरकार के द्वारा किया गया है, जोग ऑक्सिजन की कमिके कान सब्सक्राइब के मरते रहे हैं, वो समय भी कॉंग्रेस पार्टी कंदे से कंदा मिला करके आज आज ये नौवत आ गई है, कि आज सपा को वस्पा को या भारती जंता पार्टियों को जाती का तांदुलन करने की जरुरत पड़ी है, ये कहीं पर ग्रामण सम्मेलन कर रहे हैं, कहीं दूसरी जातियों के सम्मेलन कर रहे हैं, तो आप भी तो गंदा जी में डुकी लगा जाति, नहीं कष़े हैं, तो तूसरी जैता आफिया, अनी टूसरी के सपा के सभी सेंखेर का वव्यत हैं, जाति है, अगर एक गंदा जी में मंदर में जाएं या गंदा जी में डुकी लगा तो यह तिक्कत होती है, कि तर्प नहीं सब्सक्राइब द कम करके तो आपको Weं की तरफ तक्रीफ कर रही है तो आपको क्या तकलीफ है उनको भी सात लेकर चल वाई बिल्कुल हम बता वही हम मैं आपको बताना चाहरा हूँ विकास जी आपके मात्यम से पूरे देश की जनता को भी ये पता होना चाहिए कि इन्हों ने जो दुस्तिकरण की राजनीत की है वो दुस्तिकरण आज इनको ये संभिलन करने की जिरूरत पड़ रही है लेकिन इंवल देश के विकास को लेकर के देश की अर्फवेवस्ता तो देश के लोगों के विकास के ऊ करते हैं देश के युवाओं के यहां कि विश्वकृ नहीं बनाया जा सकता है आज उस्तर प्रतेस में जिस तरह से मैलाओं के साथ तो रखना हो रही है तो यह चीज पूरा देश देखना है और इनसे परेशा ने महगा ही अपनी चरमिश्टर को छूच पी है जोंकि दिन प् देश के पैदा हुए है यह तो अज पूरे देश का युवाब अधिक है शोईब खान साब के पास आएंगे प्रतिशी समाजवादी पार्टी से हैं सोईब जी जाना चाहता था कि आप लोग बार-बार कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी के दरवाजे खुले हैं समाजवादी पार्टी कह रही है कि हाँ हमारे दरवाजे खुले हैं आपके अगर यह दूसरे के दरवाजे खुले हैं और पहले से आप लोगों का पारिवारिक रिश्टा भी है तो ऐसे समस्या कहा आ रही है आप लोग साथ क्यूं नहीं जा पा रहें क्योंकि confusion की सिथी प कि आपके काफी सारे जातिकर जो आपका कोर वोटर है आदवों की बात करूं या मुस्लिम की बात करूं ये लोग अभी कंफूजन के सिटी में है कि जाना कहां है कौन असली समाजवादी है समाजवादी, आदरी के समाजवादी, आदरी का रधानी रज्वादी, लमीनी इश्वादी है, हमने इस अ the जनधा की बनी राए लगं सारी प्रसाबजा सारीरिक ना कुня लाए है जैसे कि आपको द्यनकारी इतने कम वक्त के अंदर पुष्टर के पिशितर के पिशितर में आज पर गद्शील समाज के अंदर है जो आज इसे पाल जी के होगी आप आने काम कर सकता है हम भारती इतना पार्टी को 2022 में हराना चाहते हैं समाजवादी पार्टी भी हराना चाहते हैं आपको नहीं लगता कि आप दोनों आपस में ही कही न लड़ जाए आपस में ही नुकसान न कर बैठेंग दूसरे का नहीं ऐसा कुछ रहा हूं कुछ लोग अगर श्रेपाल जी को चाहते हैं तो कुछ लोग अखिलेश जी को भी चाहते हैं आप लोग कही अपना ही नुकसान न कर बैठेंग नहीं ऐसा कुछ रही है हम जनता की भी चाहरे अपनी पार्टी को लेकर अब किर्ति निदी पांडे साब के पास आ रहा चूंगा किर्ति निदी जी ये बताइए कि मुस्लिम वोट बैंक यहां अगर 19-20 परसेंट जो है उसको इस बार आपको क्या लगता है क्योंकि सिक्षा के लिए आज तक सबसे पीछे रहे हैं इस पर कोई कोटाई रहे हैं हमको और आपको बात करने में विकास की चीजों में सबसे पीछे रहे हैं जहां पर यह बहुल जारा संख्या में हैं वहाँ पर उन छेत्रों में आज भी हम देखते हैं कि विकास इतना जारा नहीं हुआ है सिक्षा को लेकर अभाव है और ऐसे में इनको कैसे जागरूप किया जाएगा कैसे आगे बढ़ेंगे इनको लेकर इनके लिए कुछ करने की जरूत है इसके लि जिता जी की सरकार में है आप ही की सरकार में मुझफण अगर दंगे हुए काफी मुसल्म उसमें मारे गए हम अपनी बात पहले पिर आपके बात का जवाब देंगे नहीं है इसमाजवादी पार्टी है गोध्रा में समाजवादी पार्टी का कार्याल है आप ये बताइए गोध्रा में समाजवादी पार्टी का कार्याल है नहीं है तो आप जहां पर हैं वहां पर विश्या पर बात करिए उत्तर प्रदेश की बात हो रहें वहां की बात करिए अभी आप कहेंगे जर्मनी में दं पूछ के अभी आपने कहा कि क्या प्लान है तो मैं पूछ रहा था कि कैसे उत्थान करेंगे पिस्मी वार आपको वॉका दिया जंता ने आपकी सरकार बनी क्या उत्थान किया आपने तो पता रहा हूं कि मैं समाजवादी पार्टी जब जब उत्तर्फ देश के अंदर सरकार बनी है मुझे समाज के लोगों के उत्थान के लिए और समाज में जो मदर्से भारती जनता पार्टी और देश के सामने आईएसाई का अटा बताने में लगे से उन मदर्सों को मीनि कि देने का काम समाजवादी पार्टी की सरकार है और यह व्यवस्था बनी कि जो लोग 1500-2000 वेतन पार्टे थे उनको पूरा धापक का वेतन देने का काम समाजवादी पार्टी की सरकार हुआ तो आपको नहीं लगता कि काफी मुसलिम इस चीज से भी नाराज है कि आपकी पार्टी में मंतरी रहे इसके बाद जेल चलेगा आप लोगों कुछ किया भी रही उनके लिए पिकाज जी कुछ दायर बना के सुन लेते मैं एक सवाल के जवाब देता रहा है एक सवाल पुटा नहीं हो जवाब तपर दूसरा सवाब देता है और मिनी आइडिया के बच्चों के आरे आप सत्ता में आपके पास तो मौका ही मौका है इनको बोल ले दिजिए थोड़ा सा ठीक है बोली आप किर्थी अपनी वाथा के साथ साथ टेकनिकल पढ़ाई करके रोजगार से जोड़ने का काम की है आल्व संख्यक बेटियों को हाइ से अजोजी की सरकार में तीस जार रुपया हम लोग उनको देते हैं और जो भी और जोहर इंवर्टिटी से लेकर के जितने मदर्पे और कालिज कोले के होता हमाली सरकार में अप्लिकेसर आए उस सब को हम लोगों को लिए और लोग सिच्छा के जिए आगे बढ़ेगा जो लगातार समाजी के सरकार में और समाजवाती पार्टी लगातार उनके पक्ष में और खड़ी रही मुसल्मानों के फक्ष भई आप खड़े रहे इसलिए आपको लगता कि हिंदू वोटर आपसे नाराज हो गया वही तो आरोप है आप पर कि आप जाती धर्म के अधार पर दिया क्या उसमें को जाती धर्म के अधार पर दिया यही तो बीजेपी कहती है कि हमने उज्वाला योजना में ठीक है यही बीजेपी कहती है यही बीजेपी कहती है कि हमने उज्वाला योजना में जो सिलेंडर दिये क्या धर्म देख कर दिये यही बात है वो कहते हैं जो हमने प्रदान वंत्री आवास सिलेंडर के तहर नहीं हो पाए मतलब आप मतलब मान रहें इस बात को कि सिलेंडर घर घर बाटे गए गरीबों को सिलेंडर दिये गए उसका 70% नहीं दुबारा रिफिल हुआ वो फिर चूला फुद्रे को मजबूर है चांसों का सिलेंडर आजे 1000 में है ठीक है गरीबों को सिलेंडर दिये गए जो योज़ना जो थी सिलेंडर देने वाली वह आप मान रहे है तो मैं भी बता रह वोट की वही बात बता रहूं आप वो सेखे आरुप लगा देते हैं स्ब्सक्राइब अधिस जाब देंगे निताजी जवाब देंगे इताजी जवाब देखे समाज बादी पालती हो यह सब एक तर्पाम ओट कि रागिटि करने वाली पार्टिया है क्योंकि आपने मुझबफर नगरकार में देखा है लोगों का पलाइन कैसे हुआ और दूसरी बात आपने ये भी देखी है कि मुझब अखले जीरे रहे हैं कि इसमें मुस्लिम बेजियों का अधिकार है राप क मुखर नगर के बंड़ायों को मंत्री बना दिए। मैं जिसमें मुखर नगर के बंड़ायों को मंत्री बना दिया। कि इसके बाद में सीधे भुदेव शर्मा जी के पाँ सागवाटू आप सुनना ही निशाते हैं समाज वादी पालती है तक वादियों के पक्ष्मे मुकतमे करना कार सेव को पे गोलिया चलाना अप राधियों को श्रक्चर देना कि अनिता जी आपने कहा कि समाजवादी पार्टी ने अपने कहा कि आतंगवादी के पक्ष्में फैसले देना समाजवादी पार्टी के काम ने आप आप उन सपर कारवाई कर दीजे आप तो आपके पास सबका है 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 तो आपके एक वोटमों के पाधनें कुछ निटेड ही। कि विखास की बात किये सब पर विश्वास की बात कि ए तक है मैं तो हजार पंदुरह में घटना हुई थी के और उस घटना में दाधरी के वेसारा गाउ ठाथ हाँ जहां पर एक मुस्लिम यूवक की हत्या कर दी गई थी उस मामले में उस वक्त 19 आरोपी बनाए गए थे आपकी सरकार आते ही उन सभी को छोड़ दिया गया सारे मुकद में वापस ले लिए गये और जिसकी हत्या होई थी उसके लिए कहा गया कि उनको जो जो दिया गया है मुआफ़जे के तौर पर उसा वाप बचाने की एक स्टेज पर खड़ी होती है उसका स्टेंड होता है मुझफवर नगर दंगे में जो लोग आरोपी थे आज वो लोग बाकाइदा एक अच्छी प्रोदिशन पर स्टेंड करते हैं आप आपको नहीं लगता कि पार्टी कैसे लोगों का पलाइड हुआ नहीं ठीक है चलिए कॉंग्रेस ठीक है आपके ठीक है अनीता जी अनीता जी आप मेरी बात को रहीं समझे आपके जो मंत्री है आपके जो मंत्री है ठीक है अनीता जी आप कितना भी है सबका साथ सबका विकास की बात करती रही है लेकिन आपके मंत्री कहीं ना कहीं को खोल देते हैं आपके मंत्री लगातार जो मुसल्मानों के खिला बयानबाजी करते हैं तमाम बयान है उनको अगर रोका नहीं जाता उन पर कारवाई नहीं की जाती तो इसका मत्रा साफ है कि पाल्ती का भी नरम रुखता है। तो इसका मत्रा साफ है कि पाल्ती का भी नरम रुखता है। आपके पास क्या एजंडा है किसके साथ आप आने की कोशिश में हैं। मैं यह बताना चाहता हूँ कि अनीता जी में काफी भरिष्ट हैं। तो प्रवक्साओं को मैं बड़ी काफी देव से रहाता। किसी ने भी विकास को लेकर आता। क्या विकास करना एक केवाल हिंदू और मुख्लिया विकास के नहीं बार किया वर्मार किया। आप यह बताइए कि बेटी बचाओं बेटी प्रवक्साओं का नारा देने वाली पार्टी में आज उत्र प्रवार दिया जाता है। अगर यह इंदू इंडी इंडूस्तान का नारा देते हैं उत्र प्रवक्साओं के साथ में किस तरह का विवार किया जा रहा है। इनके नेता गारियां चड़ा चड़ा करके लोगों को मार रहे हैं। आज वो रिपोर्ट धर्ज कराने से डर रही हैं। आप का डेलीगेशन राच्षपती के पास पहुंचता है विकास की बात को लेकर पहुंचता है या लखीमपूर की बात को लेकर पहुंचता है। तो उसके लिए विपच पूरी तम तम के साथ आवाई उठा रहा है हम जब तक आवाई उठाते रहेंगे जब तक इस देश के लोगों के साथ यह अन्याय करेंगे उनको न्याय नहीं मिलेगा ठीक है 2022 में उत्तर प्रदेश में चुनाव होने है इसलिए सिर्फ उत्तर प्रदेश की आपको उत्तर प्रदेश के मुद्दे मिल रहे हैं कश्मीर में भी पांच लोगों की हत्या की गई उसको लेकर आपने राश्टमदी से क्योंकि वहाँ पर आउल गांदी में बहुजू विकाष टेश के लोकुंत्र को अगर मजगूध बनाना है इस देश के लोकुंत्र को बचाना है तो फिपच का काम है देश के लोगों के मोते उठाना अगर आवाज नहीं उठाता तो जिस तरह से राधरस में उस लड़की को रात के 12 दे जला तिया गया ऐसा ही जरा छी घृने भी करते करने है कि अभी जो फ़िए ठीक है भुदेव साथ मैं यह जानना चाहता था कि ठीक है बीजेपी से आपकी सीधी लडाई है ठीक है वो सत्ता में है ठीक है आप किसको कॉम्पटीटर मान रहे हैं अपना समाजवादी पार्टी को मानते हैं बस्पा को मानते हैं किसको मानते हैं विकास जी भार्टी जनता पार्टी के साथ ही अपना कमपोडी साने सपा और बस्पा कहीं पर भी इस बार इलेक्शन में नहीं है क्योंकि आप मानिए क्योंकि इस तरह से इन्हों ने जो विपच्च्चों के आवाज को नहीं उठाया इसका काम था लेकिन सपा के नेता जो डरे हुए है आज भारते जनता पार्टी से इतने डरे हुए है किसी भी प्रकार के मुझ्चे को उठाने में यह सो बार सोचते हैं कांग्रेस पार्टी को अधिकार है मुझ्चे अपने देखने का और लखीरपूर की घटना में 36 गड़ के मुख्यमंत्री को लखीरपूर आने की फुर्सत थी लेकिन 36 गड़ में तंगे हुए थे प्रकार कितनी एक प्रकार के चिंता नहीं है और इंको चनोती रहता है और भार गिंता पाइट अप्रेंका गाधी को पीछे पीछे इडी दफ्तर जाती है उसके मुझ्देवजी को जवाइक देना चीए कारवाई की जिल्दी की जाती है कांग्रेस पार्टी मुझेरी लाल के हदी सबने देखती रहे इससे पोई उनको रोपने नहीं जा रहा और आने वाला वक्त भरी हुई है क्योंकि आएगा इनको कि जनता किसके साथ है आर्के जनता पाईटी प्रस्टा चार को उजागर कर यह किसी भी तरह तरह तो तो दिखे ही नहीं जाए रहाउल गांधी साथ तो जब से अमेटी से गए हैं तब से दिखे ही नहीं कि यह से लकींपूर में गए ते आप यह से कह सकतों लाउल गांधी चाह उट्य प्रदेश में जो आप में यह चुनाओ को आपको लेकर जो आपका जो शुर से भ्यान चलगा है उसमें राभाउल गांधी साथ नहीं गराउजी तो उनको रोका गया प्रेंका गांदू जी को रोका गया प्रेंका गांदू जी को रोका गया काशिंद क MR को बेष्ट थे हैं बीडियरक्रों और कवर्श पा Cay circuits पूरे देखे पूर्य देश में बरूर यह संभी अमें जulkशते में पर कॉंडय को श्चेष की को लीड कर रहा है बिल्कुल हमारी नेता है प्रेंका गांधी और आउल गांधी उस अपर गांधी परिवार के लावा कोई नेता नहीं बचाएंगे रखेंगे है को इसके लावा कोई नेता नहीं है कोई दिखता नहीं नजर नहीं है नतार बटए है थोरते घ्रकुअ तो में हेते ही घरलीतों की सुर्जुचे 25 Breaking और और दोखी अड़ानी और अन्वानि के लिए पार्टी केमरे तत पर अंचल में झाँ पार्टी केम एक अब राकुवा नेता रुकõी काolishtuld प्रसपा के पास चलिए ठीक है प्रगतिसील समाजवादी पार्टी छोटे दलों को भी मौका मिलना चाहिए उनको उन पर भी चलता है शोईप खान हमारे साथ बैठे हुए है शोईप जी ये बताइए कि आपको नहीं नगता कि आप अभी तक लोग इस तरह की बात कर रहे है कि आप अभी तक बैठे हुए हैं नजरेगड़ा कर कि कोई तो आपको पर साथ ले ले आप पहले समाजवादी पार्टी को भी दिखाने की को रहे हैं कि हमें अपने साथ लेलो वरना बोट काट देंगे वहीं दूसरी तरफ आप धमकाने की भी कोशिश कर रहे हैं कि हम नह कर्थ लिए अधिन के साथ कितनी हो आपके अवास तुरा साथ क्लेर नहीं आ हारी है यह टेक्निकल फॉल्ट है बैं कौहाँगा कि आपके अवास पदेख लिए कितनी है अगली सर्कार जो बनेगी अखिलेश सर्कार बनेगी जमीनी तोर पर शेपाल जहाद्धा आपने कहा कि सर्कार कोई भी बनेगी लेकिन शियोपाल सिंग यादव उसमें किंगमेकर की भूमिका में होंगे कोई तो विचारधारा होगी कि इनकी सरकारी बननी चाहिए, किस विचारधारा के साथ आप हैं, समाजवादी पार्टी के साथ हैं कि कॉंग्रेस के साथ हैं कि बीजेपी के साथ हैं पार्टी जनता पार्टी को सरकारे बनाई हैं सरफ श्रे आपकी के सब्सक्राधा इनकी सब्सक्राधारा की Oke तो विच्छु आपकी बीटीम है ङसा तुम है है मैं तो ऐसी सी जगा गया हूं जो सफा को भी आपके वाज आ रहे हैं हम यह कह रहे हैं सारी पार्थिया इस दूसरे का सयोग लेकर इलेक्शन लड़ चुकी है सत्रा में भी चोदा में भी सब एक दूसरे के साथ खड़े होकर भार्टी जन्ता पार्टी वर्सेज और लेकिन अब जन्ता ने इनको जवाज चोदा में भी जिया है सत्रा में भी दिया है अब आप देखें बाइस में भी देखो कि हमने विकास किया है हम अंत्योते को लेकर चल रहे हैं जो सबसे आकरी बंक्ती पर लोग खड़े मूल का साथ लेकर चल रहे हैं हमने जमीन तक विकास कुछाया आवाज दिये शोचाले दिये उस जुरा सब जान देखें विश्व में बात हो हो ठीक है अवाज दिया रही है तो अगर कोई अऔर जया नहीं होता तो वहां भी मोजे जी का डंका बियाती है अब आवाज आरी है अब आवाज आरी है एक मिनट आप विकास की बात कर रहे है आपके विकास की बात किया और इसी विश्वार की साथ आके पड़े और वेक्सिन में भी हमने सबसे जाएं इसे जन्ता के साथ कोई ने खड़ी हो जाती है बाकि जन्ता के काम के लिए आप कह रही है कि कोई भी पार्टी जो है वो जन्ता के कामों के लिए सामने नहीं जाती है अब क्या लगता है वागी पार्टी ने मदब नहीं कि बता जी आप याणिता जिए अनिता जी पाई भला वह ओगे है अनिता जी आपका होगा अनिता जी आपका होगा धिक अनिता जी सीधे तौर पर कह नहीं है कि सब कुछ हमी ने किया कुरूना काल की बात कर ले तो भी सब कुछ हमने किया लेकिन विपक्सकी जो जिम्मिडारिया होती है वो भी आप के दौरा नहीं निभाई गई कि बहुता है तु कि जानना के समय में पूरे देश को भी भार्ती देश को कॉंग्रेश के जिपाही है हम में लाज़शां जै बच्चों को जब लाए है काम ने से मना कर है बच्चों को घर लेकिंट को पुचा आए बुध्ल ने किया वह ने मिंद्धन कारना पन्रिक में हाई किघ्रिती चले ठीक है के अगर हम इस बात को माने या ना माने कितना भी माने या ज़्यादा माने या कम माने इकर इस बात को समझना होगा कि आफिर मुस्लिम वोटो कि टकेकेदारी का जो खेल है वो चुनावाते ही शुरू हो चाता है और एक बार फिर यही सब तस्वीर हमारे सामने एक बार फिर से साम जाने लगी है हर पार्टी ये मुस्लिम वोट बैंक का जो दाओ है जो पुरा पैकेट है उसको हत्याने की तमाम कोशिशें कर रही है लेकिन ऐसे भी ये मुस्लिम वोट बैंक इस बार किस और सरक्ता नज़र आ रहा है इसी पर आज की चर्चा की इसको लेकर आपने बात चीट की और जान दे की कोशिश की कि आखिर मुस्लिम वोट की इस बार जो पैरोकारी और वो आफिर कौन सी पार्टी कर रही है कले कवार फिर आपसे मुलाखात होगी है तब तक के लिए शुक्रिया